Hello friends, welcome back to study with trust. जैसा कि आप सबको पता है, हम आने वाले HTET exam के लिए सीडीपी की एक सीरीज़ कर रहे थे और इसी सीरीज़ में आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Bruner's theory of cognitive development. इससे पहले वाले लेक्चर में हमने जीन पियाजे की थ्योरी की थी, Piaget's theory of cognitive development. तो ये जो टीचिंग से रिलेटेड एग्ज़ाम होते हैं तो इसमें जो जितनी भी थ्योरीज होती हैं सीडीपी में, चाहे वो पियाजे की थ्योरी है, ब्रूनर की है, एरिक्सन की है और बहुत सारी थ्योरीज हैं, ये सारी थ्योरीज तो आपको डेफिनेटली बहुत अच्छे से करनी ही करनी है, क्योंकि इन्हीं थ्योरीज से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। तो अब हम शुरू करते हैं आज का हमारा topic Bruner's theory of cognitive development. सबसे पहले हम थोड़ा सा ब्रूनर के बारे में जानते हैं, वो कौन था। Jerome Bruner was an American psychologist. Jerome Bruner है वो क्या है, अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट था, एक अमेरिकी मनोवैज्ञानिक था। Jerome Bruner's theory of cognitive development is a constructive theory that emphasizes the role of child's interaction with the environment in their cognitive development. अब जो ब्रूनर की थ्योरी है ना, वो किस चीज़ पर जोर देती है? Emphasis the role of child's interaction with the environment in their cognitive development, यानी कि जो बच्चे का इंटरेक्शन होता है उसके इन्वायरमेंट के साथ, बच्चे का अपने इन्वायरमेंट के साथ जो इंटरेक्शन होता है, इस चीज़ का रोल है ना, वो बहुत ज़्यादा माना है ब्रूनर ने किसी भी इंडिविजुअल के CognitiveDevelopment में। तो ये चीज़ है इस थ्योरी में। अब जो जीरोम ब्रूनर है, इन्होंने 1966 में अपनी ये जो थ्योरी ऑफ CognitiveDevelopment है इसको दिया था, इसको सामने लाए थे। इसमें इन्होंने तीन stages मानी थी, थ्री stages है इनकी जो CognitiveDevelopment theory की है, ये तीनों ही स्टेज इंपॉर्टेंट है और ये इसी सीरीज़ में होती है। इनएक्टिव, आइकोनिक और सिंबॉलिक स्टेज, ये तीन स्टेज होती है। इनएक्टिव स्टेज फर्स्ट होती है जिसको हम सक्रिय अवस्था भी बोलते हैं। दूसरी स्टेज आती है आइकोनिक स्टेज जिसको हम दृश्यम प्रतिमा अवस्था बोलते हैं, और सबसे लास्ट में आती है सिंबॉलिक स्टेज जिसको हम सांकेतिक या प्रतीकात्मक अवस्था बोलते हैं। तो कल हमने पियाजे की थ्योरी की थी, उसमें हमने देखा था कि जीन पियाजे ने जो CognitiveDevelopment है उसकी फोर stages बताई थी, जबकि ब्रूनर इसकी कितनी थ्री stages बताएंगे। ब्रूनर के अकॉर्डिंग ब्रूनर की थ्योरी में क्या है, जो थ्री stages है CognitiveDevelopment की। अब हम इन्हीं stages को वन बाय वन कर कर डिटेल में समझेंगे। तो सबसे पहली स्टेज जो है ब्रूनर की CognitiveDevelopment theory की, वो है इनएक्टिव स्टेज या सक्रिय अवस्था। इसका जो टाइम पीरियड माना गया है वो बर्थ से लेकर टू इयर्स तक होता है। जन्म से लेकर बच्चे के दो साल तक की जो दो साल तक का जो समय होता है उसको इनएक्टिव स्टेज या जो सक्रिय अवस्था है वो हम बोलते हैं।
During the enactive stage children learn through physical exploration and interaction with the world around them. अब इसमें क्या होता है, इनएक्टिव स्टेज में या जो सक्रिय अवस्था होती है इसमें जो बच्चा है ना वो कैसे सीखता है इन चीज़ों को, learn through physical exploration and interaction. वो अपने फिजिकल एक्सप्लोरेशन से और जो अपने इन्वायरमेंट के साथ इंटरेक्शन करके क्या है नई चीज़ें हैं वो सीखता है। They learn by doing things like mouthing objects, crawling, walking. इसमें क्या होता है, लर्निंग बाय डूइंग, जो बच्चे हैं वो चीज़ों को कर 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 सीखते हैं। जैसे वो वॉकिंग करते हैं, क्रॉलिंग करते हैं, चलते हैं, वो रेंगते हैं, मतलब घुटनों के बल चलते हैं, फिर वो वॉकिंग करते हैं। ये सारी चीज़ें होती है कि वो चीज़ों को कर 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 सीखते हैं। They also learn by observing and imitating the actions of others. और क्या चीज़ आती है, वो और कैसे सीखते हैं, वो दूसरों को ऑब्जर्व करते हैं, जो उनके केयर गिवर होते हैं, जो उनके पेरेंट्स होते हैं, जो वो चीज़ें करते हैं तो उनको ऑब्जर्व करते हैं, उनको देखते हैं और फिर उसको क्या करते हैं, इमिटेट करते हैं, यानी कि उसकी नकल करते हैं एक तरीके से। तो इस तरीके से जो इनएक्टिव स्टेज है इसमें जो बच्चा है वो नई नई चीज़ें क्या है सीखता है। और क्या क्या होता है इस इनएक्टिव स्टेज में, in the enactive mode knowledge is stored primarily in the form of motor responses. इसमें जो नॉलेज है वो मोटर रिस्पॉन्सेज की फॉर्म में क्या है, स्टोर होती है। This mode is used within the first year of life corresponding to the Piaget's sensory motor stage. ये जो इनएक्टिव स्टेज है ब्रूनर की थ्योरी में, इसको हम जो जीन पियाजे ने सेंसरी मोटर स्टेज बताई थी अपनी थ्योरी में उससे रिलेट कर सकते हैं, क्योंकि जीन पियाजे ने भी ये, ये बोला था कि सेंसरी मोटर में जो बच्चा है वो अपनी सेंसेस और जो मोटर एक्टिविटीज़ है उससे जो चीज़ें हैं वो सीखता है। तो इनएक्टिव स्टेज में ब्रूनर भी सेम चीज़ें कहते हैं कि जो बच्चा है वो लर्निंग बाय डूइंग चीज़ों को कर कर सीखता है, जो मोटर एक्टिविटीज़ है उससे सीखता है, और जो उसकी जो नॉलेज होती है वो भी क्या है, मोटर रिस्पॉन्सेज के रूप में स्टोर होती है। तो इसलिए जो ब्रूनर की इनएक्टिव स्टेज है उसको हम जीन पियाजे की सेंसरी मोटर स्टेज से क्या है रिलेट कर सकते हैं। इसके बाद जो ब्रूनर की थ्योरी है उसमें जो सेकंड स्टेज इन्होंने बताई है वो है आइकॉनिक स्टेज, जिसको हम दृश्य प्रतिमा अवस्था या दृश्य प्रतिमा विधि भी बोलते हैं। ये इसका जो टाइम पीरियड है, इसका जो समय अवधि है वो दो साल से लेकर सात साल तक की होती है। यानी कि जब बच्चा दो साल का हो जाता है और दो साल से लेकर सात साल की जो उसकी एज होती है तब तक जो आइकॉनिक स्टेज है वो एक्टिव रहती है। During the iconic stage children began to learn through mental representation such as images and symbols. अब आइकॉनिक स्टेज है, दृश्य प्रतिमा अवस्था है, इसमें क्या होता है, जो बच्चा है वो कैसे सीखता है, child began to learn through mental representation. अब वो अपनी मानसिक अवधारणाओं का प्रयोग करने लगता है, अपनी मेंटल रिप्रेजेंटेशन का यूज़ करने लगता है किसी भी चीज़ को सीखने के लिए। इसमें वो क्या होता है, वो इमेजेस या जो सिंबल्स है, जो इमेजेस और सिंबल्स होते हैं ना, उनको देखकर बहुत जल्दी सीखता है।
They learn to use language and gestures to communicate their thoughts and ideas. इसके अलावा और क्या होता है, जो बच्चे हैं वो अपनी लैंग्वेज और जो जेस्चर्स होते हैं, भाषा और जो संकेत होते हैं, उनका प्रयोग करने लगते हैं खुद को व्यक्त करने के लिए, खुद की अभिव्यक्ति के लिए या फिर कम्युनिकेशन करने के लिए। They also learn to think about things that are not present in the immediate environment. और वो उन चीज़ों के बारे में भी सोचते हैं जो उस टाइम उस इन्वायरमेंट में उनके सामने नहीं होती। तो ये सारी चीज़ें आइकॉनिक स्टेज में होती है। अगर मैं सिंपल सी लैंग्वेज में बताऊं अगर, तो इस आइकॉनिक स्टेज में क्या होता है, जो बच्चे हैं ना वो चीज़ों को देखकर, जो इमेजेस होती हैं, जो पिक्चर्स होती हैं, उनको देखकर बहुत जल्दी सीखते हैं। अगर हम जैसे छोटे बच्चों को कोई चीज़ सिखाते हैं तो अगर हम उसको डायरेक्ट लेक्चर देते हैं तो बच्चा बहुत कम सीख पाता है, उसके माइंड में बहुत कम बातें जाती हैं। लेकिन अगर हम उसको किसी भी चीज़ की जो पिक्चर है वो दिखाते हैं या फिर ऑब्जेक्ट है वो दिखाते हैं तो बच्चा उस चीज़ को बहुत जल्दी कैच कर लेता है और वो उसके माइंड में बहुत ज़्यादा समय तक रहती है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आइकॉनिक स्टेज में क्या है होती है। इसीलिए बोला गया है the children begin to learn through mental representation such as images and symbols. इसीलिए बच्चा क्या है जो इमेजेस और सिंबल्स के थ्रू क्या है चीज़ें सीखने लगता है। Information is stored as sensory images या icons, usually visual ones like pictures in the mind. अब इसमें इंफॉर्मेशन स्टोर कैसे होती है? इमेजेस की फॉर्म में, जिनको हम आइकॉन बोलते हैं। जो इमेजेस की फॉर्म में हमारे माइंड में इंफॉर्मेशन स्टोर होगी उसी को हम आइकॉन बोलते हैं। और इस तरीके से जो आइकॉनिक स्टेज है उसमें जो इन्फॉर्मेशन है किसी भी इंडिविजुअल के माइंड में स्टोर होती है। For some this is conscious, others says that they do not experience it. और इस स्टेज में क्या होता है कि कुछ के लिए तो ये कॉन्शियस स्टेज होती है अभी, उनको इस चीज़ का पता रहता है, वो सचेत अवस्था में होता है अभी, और कुछ इस चीज़ को एक्सपीरियंस है वो नहीं कर पाते। तो ये थी ब्रूनर के अकॉर्डिंग जो सेकंड स्टेज है, जिसको हम आइकॉनिक स्टेज या दृश्य प्रतिमा अवस्था बोलते हैं। इसके बाद आती है थर्ड स्टेज और जो लास्ट स्टेज जो ब्रूनर ने जिसको नाम दिया है सिंबॉलिक स्टेज या सांकेतिक अवस्था। इसका जो टाइम पीरियड है वो सात साल से लेकर जो एडल्टहुड की स्टेज है वहाँ तक माना गया है। During the symbolic stage children develop the ability to think abstractly and use language to solve the problems. अब इस स्टेज में क्या होता है, जो बच्चों की अब्स्ट्रक्ट थिंकिंग है वो डेवलप हो जाती है, वो अपनी लैंग्वेज है उसका यूज़ करने लगते हैं जो उनकी प्रॉब्लम्स होती हैं उनको सॉल्व करने के लिए। They can now think about the things that are not physically present such as mathematical concept and scientific theories. अब उनकी जो रीजनिंग पावर है वो भी डेवलप हो जाती है, वो उन चीज़ों के बारे में भी सोच सकते हैं जो फिजिकली इन्वायरमेंट में प्रेजेंट नहीं होती, लेकिन वो उसकी एक मेंटल इमेज बना लेते हैं। और इस स्टेज में जो मैथमेटिकल कंसेप्ट है, जो साइंटिफिक थ्योरीज है, उनके बारे में वो समझ, उनको समझने लगते हैं, उनको सॉल्व करने लगते हैं। They can also use language to reason and argue. वही बात आ गई, अपने रीजनिंग के लिए और आर्ग्यूमेंट के लिए भी वो लैंग्वेज है उसका यूज़ करने लगते हैं।
This mode is acquired around six और six to seven years old. ये तो उसी का जो एज पीरियड है वो बताया गया कि छः या सात साल की एज में ये जो सिंबॉलिक स्टेज है वो शुरू होती है। Corresponding to Piaget's concrete operational stage, जो जीन पियाजे ने कंक्रीट ऑपरेशनल जो स्टेज बताई थी अपनी थ्योरी में, हम कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज से हम जो सिंबॉलिक स्टेज है उसको क्या है रिलेट कर सकते हैं। और अगर मैं सिंपल लैंग्वेज में बात करूँ तो सिंबॉलिक जो स्टेज होती है, सांकेतिक अवस्था होती है, इसमें जो बच्चा है वो सिंबल्स को क्या है आइडेंटिफाई करने लगता है, सांकेतिक रूप में चीज़ों को पहचानने लगता है, वो अपने माइंड में इमेजेस बना लेता है। जैसे हम बच्चों को सिखाते हैं, मान लो बच्चों को हमने बोला कि लॉयन है, शेर है, तो ज़रूरी नहीं कि हम उसके सामने जो मतलब रियल लॉयन है उसको लेकर आएँ, तो बच्चे के माइंड में क्या है इमेज बन जाती है। जैसे ही हम कोई वर्ड बोलते हैं, लॉयन बोला, तो उसके माइंड में इमेज आ जाती है भी हाँ वो ऐसा होता है। अगर मैं बोलता हूँ ट्री, तो बच्चे के माइंड में जो ट्री है उसकी इमेज है वो बन जाती है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं जो अपनी सिंबॉलिक स्टेज में होती है। तो ये थी ब्रूनर की theory, Bruner's theory of cognitive development. इसमें इन्होंने तीन stages बताई है, तीनों ही stages हमने अच्छे से डिस्कस की है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, share और subscribe जरूर करें। Thank you.